इस्राइल को पड़ा जटका लगा है नेतन याहू का गुरूर टूट गया है क्योंकि इस्राइल जिसे हमास और हिजबल्ला के खिलाप सबसे बड़ी दिवार कहता है उसको नसरल्ला के लड़ाकों ने जटके में खत्म कर दी हिजबल्ला का दावा है कि उसने इस्राइल के आईरन डूम को एक जटके में फोड़ दिया है नसरल्ला के लड़ाकों ने इस्राइल के आईरन डूम के दो सिस्टम तबाख कर दिये हिजबल्ला का कहना है कि उसने उत्तरे इस्राइल के कबरी में उसकी बंबारी ने बड़ी तबाही मचाई यहीं पर आईरन डूम सिस्टम तैनाथ था यह बात पश्च्चमी मीडिया भी बता रहा है और इसकी चर्चा अमेरिका में भी हो रही है लेकिन इसराइल ने इस पर पूरी तरह से चुप़ी साध रखी है हमास के रॉकट को रोकने वाला आईरन डूम इस वक्त संकट में हर हमले का मूत और जवाब देने की धमकी देने वाले नेतन याहु ने आईरन डूम पर हुए हमले पर अब तक कुछ नहीं बोला है हाला कि ये तो तैय है कि इस हमले ने इसराइल की टेंशन बढ़ा दिये है क्योंकि यही वो सुरक्चा कवच है जिसके बलबूते इसराइल अपने लोगों की हिफाज़त करता है उसकी सीमा में आने वाले रॉकेट और मिजाइल को इसराइल अपने इसी मिजाइल डिफेंस सिस्टम से मार गिराता है साथ अक्तूबर को भी जब हमास ने करीब पांच हजार रॉकेट से हमला किया तो आईरन डूम ने बड़ी तादाद में रॉकेट मार गिरायत हजबुला जानता है के रॉकेट इसराइल पर बेअसर साबित होते हैं इसलिए अब उसने एंटी टैंक मिजाइलों का साहारा लिया है वो तोप से भी गुलाबारी कर रहा है हजबुला लगातार इसराइल के लिए सरदर्द बना हुआ है पहले भी इसने एंटी टैंक मिजाइल सिस्टम से इसराइल के मरकावा टैंक को निशाना बनाए और अब उसके निशाने पर आयरन डूम सिस्टम आ गया है इससे पहले जब जब फिलिस्तिनी संगठन हमास में रॉकेट से हमला किया है आयरन डूम का सक्सेस रेट 95 प्रतिशत से उपर रहा है यानि हर 100 रॉकेट हमलों के बाद जब आयरन डूम की मिजाइल फायर की गए तो उसने 90 से ज़ादा रॉकेट को आस्मान में ही रोक दिया इसी वज़ा से इस एर डिफेंस सिस्टम को लेकर दुनिया में मांग बढ़ने लगी ये जेलिंस्की की डिमांड लिस्क में भी आ गया आयरन डूम 4 किलोमेटर से लेकर 70 किलोमेटर दूर से हो रहे हमलों को रोक सकता है ये मिजाइल को भी रोक सकता है ये रोकेट के हमले भी रोक सकता है और तोप के गोलों को भी रोक सकता है इसराइल की ये हालत देख कर कह सकते हैं कि इन हमलों को रोकने के लिए आयरन डूम फेल साबित हुआ है और इस्तमाल करने पर बहुत महंगा भी साबित होता है क्योंकि एक लाख रॅपए की कीमत वाले रॉकेट या तोप के गोले को रोकने के लिए इससे दो मिजाईल फायर की जाती है जिन की कीमत रेंज के हसाब से सतन लाख से एक करोड रॉपए हो सकती है यानि एक रॉकेट जिसकी कीमत एक लाख रॉपए भी नहीं उसको रोकने के लिए इस हत्यार की इतनी बड़ी कीमत हैरान करती है अब खुद आइरन डूम पर हमले ने बता दिया है कि नेतन याहू का कोई डिफेंस सिस्टम पखता नहीं है दुनिया के सबसे बेहतरीन एर डिफेंस सिस्टम माने जाने वाले आइरन डूम पर अटाक के खबर में इसराइल को 440 वोल्ट का करंट लगा दिया है ये नेतन याहू के लिए भी बहुत बड़ा जटका है लेकिन सवाल है कि अब नेतन याहू इन हमलों का जवाब कैसे देंगे इस बुल्ला के धमाके के बाद दो लोग बहुत ज़्यादा टेंशन में है गाजा और इसराइल की बीच चल रहे युद्ध ने पूरे पश्चिम एशिया को तीसरे विश्री युद्ध के एपिसेंटर में तबदील कर दिया है और इसकी वज़ा से दो ताकतें सबसे ज्यादा फेक्र में डूबी हुई है पहले हैं इसराइल की ब्रधान मंत्री बिन्यमिन नेतन याहू और दूसरे हैं अमेरिका के राश्ट्रपती जो बाइडन दोनों की टेंशन का मीटर लगातार रेड लाइन को पार करता जा रहा है इस तस्वीर को लेकर खौफ बहुत ज्यादा है हमास से धाई महीने से जारी जंग और हिजबल्ला के बढ़ते हमलों के बीच अमेरिका के रक्षा मंत्री लॉइड ऑस्टेन इसराइल पहुँच गए यहां उन्होंने एक बार फिर दोहराया कि इस जंग में अमेरिका इसराइल के साथ है हालकि उन्होंने इस पर कुछ भी नहीं कहा कि अगर हिजबल्ला के तरफ से हमले तेज हुए तब भी वो इसराइल का साथ देंगे अगर हिजबल्ला के बार इसराइल का साथ देंगे एंट गाज़ा एक तरफ हमास गाज़ा पट्टे में इसराइली सेना को कड़ी टक्कर दे रहा है दूसरी तरफ लिबनान बॉर्डर पर हिजबल्ला लगातार फाइरिंग कर रहा है ऐसे में सवाल है कि इसराइल के लिए अगला खत्रा कौन सा आने वाला है ये बात नेतन याहू अच्छी तरह से जानते हैं कि इस जंग में अमेरिका से भले ही उसको मदद मिल जा लेकिन युद तो उसे खुद लड़ना होगा मोर्चे पर उसके ही सेनिकों को तैनात होना होगा इसलिए हिजबल्ला की तरफ से हमले तेज होने के बाद नेतन याहू ने अपना वार्ड ट्राइंगल तैयार कर लिया है नेतन याहू के वार्ड ट्राइंगल में सबसे बड़ा कोना गाजा में हमास का पूरी तरह खात्मा है नेतन याहू के वार्ड ट्राइंगल में दूसरा बड़ा कोना लिबनान में हिजबल्ला का अंत है जबकि नेतन याहू के वार ट्राइंगल का तीसरा सबसे खतरनाक कोना है सीरिया जहां पर इसराइल की एर फॉर्स ने हमले तेज कर दिये हैं ये तीनों जगा या देश इसराइल के बॉर्डर से लगे हुए हैं और इसराइल इन्हें अपने खिलाप सबसे बड़ा खतरा मानता है यही वज़ा है कि इसराइल साल के बारा महीने महीने के तीस तिन और दिन के चौबीस घंटे युद्ध के मोड में रहता है उसकी सेनाएं हमेशा एक्टिव रहती हैं दुश्मनों को लेकर हमेशा चौकन ना रहती है अपने आसमान को सुरक्षित रखने के लिए अभी इसराइल के पास चार लेयर में डिफेंस सिस्टम है पहला है आईरन डोंग जो रॉकेट और विमानों को 70 किलोमेटर के दायरे में रोक सकता है मिड सेग्मेंट में दूसरा है डिविड सिलिंग सिस्टम जो धाई सो किलोमेटर की रेंज तक मिजाईल या विमान का दुश्मन बन जाता है एरो टू एर डिफेंस सिस्टम इसकी रेंज भी धाई सो किलोमेटर तक है लेकिन ये डिविड स्लिंग के मुकाबले में ज्यादा उंचाए पर जाकर आस्मानी टागेट को मार गिरा सकता है और चौता है एरो त्री जो ठाई किलोमेटर से भी आगे के टागेट को खत्म करता है और अब यही एर डिफेंस सस्टम इसराइल का बिलिस्टिक मिजाईल को मार गिराने वाली गैरेंटी बन चुका है अपने चार लेयर डिफेंस के चलते ही नेतन याहू का जोश हमेशा हाई होता है वो अपने दुश्मनों को जवाबी अंजाम भुगतने की धंकी देते हैं गाजा में भी यही हुआ 7 अक्चुबर को अटैक के बाद से गाजा पर इसराइल का हमला जारी है युद कान कब होगा ये फिलहाल कोई नहीं जानता लेकिन जैसे जैसे युद लंबा खिचता जाएगा मौत के आंकड़े भी पढ़ते जाएंगी बर्बादी भी पढ़ती जाएगी फिलिस्तीन के स्वास्त मंत्राले की माने तो युद में अब तक 19,400 फिलिस्तीनियों की मौत हो चुकी है दूसरी तरफ इसराइल के 139 सेनिकों की जान चली गई है बर्बादी और तबाही के ये आंकड़े तब है जब इसराइल फिलहाल एक मोर्चे पर जंग लड़ रहा है अगर हिजबल्ला से भी आरपार की लड़ाई हुई और इसराइल को दो मोर्चों पर लड़ाई लड़नी पड़ी तो ये तैह है के बर्बादी और तबाही गाजा में हो रहे युद्ध से कहीं ज्यादा होगी झाल झाल झाल